नमस्कार, जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। झारखंड के सरकारी विभागों में दो लाख से अधिक पद हैं खाली। राज्य के विभिन्न विभागों में स्वीकृत नियमित पदों के मुकाबले दो लाख सतासी हजार पद रिक्त हैं। यह कुल स्वीकृत नियमित पदों का बासठ प्रतिशत है। सरकार के विभिन्न विभागों में कुल चार लाख छियासठ हजार नियमित पद स्वीकृत हैं। इन स्वीकृत पदों के मुकाबले कुल एक लाख उनासी हजार कर्मचारी ही कार्यरत हैं। राज्य सरकार के प्राथमिकता वाले क्षेत्र में रिक्तियों का प्रतिशत औसत से अधिक है। वहीं नियमित पदों पर कार्यरत अड़तीस प्रतिशत कर्मचारियों पर सरकार को वेतन भत्ता मद में सालाना सत्रह हजार सात सौ छत्तीस करोड़ रुपए खर्च करने पड़ते हैं। सरकारी आंकड़ों के अनुसार स्वास्थ्य के क्षेत्र में कुल इकतालीस हजार नौ सौ छप्पन नियमित पद स्वीकृत हैं। इसके मुकाबले सिर्फ ग्यारह हजार तीन सौ पैंसठ नियमित कर्मचारी ही कार्यरत हैं, यानी स्वास्थ्य के क्षेत्र में तिहत्तर प्रतिशत पद रिक्त हैं। इससे स्वास्थ्य के क्षेत्र में लोगों को मिल रही सुविधाओं का अनुमान लगाया जा सकता है। सरकार कई वर्षों से किसानों की आमदनी दोगुना करने के उद्देश्य से योजनाएं और घोषणाएं करती रही है, लेकिन कृषि के क्षेत्र में भी कर्मचारियों के पदों की रिक्तियां बहत्तर प्रतिशत है। आंकड़ों के अनुसार कृषि के लिए नियमित स्वीकृत पदों की संख्या पाँच हजार तीन सौ सत्ताईस है। हालांकि सिर्फ चौदह सौ इकतालीस कर्मचारी ही कार्यरत हैं। ग्रामीण विकास विभाग भी सरकार की प्राथमिकता क्षेत्र में शामिल हैं। हालांकि ग्रामीण विकास विभाग के लिए स्वीकृत पदों में से तिरपन प्रतिशत पद खाली हैं। सिर्फ इतना ही नहीं, सरकार के राजस्व वसूली से जुड़े महत्वपूर्ण विभागों में भी पचास प्रतिशत से अधिक पद खाली हैं। वाणिज्य कर विभाग के लिए स्वीकृत कुल नियमित पदों में से पचपन प्रतिशत पद खाली हैं। देवघर में कोरोना रिटर्न, मैट्रिक का छात्र मिला कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव, स्कूल ने उठाया यह कदम। देवघर के सदर अस्पताल में कोविड नाइन्टीन की जांच में उत्क्रमित प्लस टू विद्यालय झालर में पढ़ रहे दसवीं का एक छात्र कोरोना पॉजिटिव मिला है। उसकी 20 मार्च से मैट्रिक की परीक्षा है। उसका सेंटर महेशमारा उच्च विद्यालय में है। जांच के दौरान कोरोना संक्रमित होने की पुष्टि के बाद तुरंत इसकी जानकारी जिला महामारी विशेषज्ञ डॉक्टर मनीष शेखर को दी गई। इसकी जानकारी मिलने के बाद तुरंत अस्पताल पहुंचकर जिला महामारी विशेषज्ञ ने संक्रमित छात्र से ट्रैवल हिस्ट्री ली। उधर छात्र ने कहा है कि बुधवार से सर्दी, खांसी, बुखार और सिर दर्द हो रहा है। 20 मार्च से परीक्षा होने के कारण इलाज के लिए सदर अस्पताल आया था, जहां जांच में कोरोना पॉजिटिव पाया गया है। उसकी मैट्रिक की परीक्षा 20, 22, 25, 27, 29 मार्च और 3 अप्रैल को है। Civil surgeon doctor J K Chaudhary ने बताया है कि छात्र की 20 मार्च से परीक्षा है। इसको देखते हुए उपायुक्त व शिक्षा विभाग को परीक्षा दिलाने के लिए अलग से व्यवस्था कराने का आग्रह करते हुए पत्र भेजा गया है। खबरों में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर।
झारखंड में वज्रपात से दो की मौत, आज भी इन इलाकों में बारिश की संभावना। रांची में कई जगह गिरे पेड़। झारखंड में 20 मार्च तक मौसम में बदलाव नजर आएगा। मौसम विभाग ने 20 मार्च तक के लिए अलर्ट जारी किया है। झारखंड में कल हुई बारिश में वज्रपात की वजह से दो लोग की मौत हो गई। ठनका गिरने से धुरवा के शालीमार बाजार में तेरह वर्षीय बच्ची रितिका मुंडा की मौत हो गई, जबकि दो घायल हो गए। रितिका जगन्नाथपुर के इंदिरा कॉलोनी की रहने वाली थी। वहीं जमशेदपुर के कदमडीह में हाईटेंशन तार गिरने से अड़तीस साल के झुन्नू महतो की मौत हो गई। वहीं आज राज्य के कई जिलों में बादल छाए हुए हैं। वहीं दोपहर बाद कई जगहों पर हल्की बारिश हुई है। वहीं हवा की रफ्तार भी कई क्षेत्रों में तेज है। वहीं कल राजधानी रांची में हुई तेज बारिश की वजह से शहर के कई जगहों पर पेड़ की टहनियां बिजली के खंभे में गिरे, जिससे गाड़ियों को भी नुकसान हुआ है। 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलती हवाओं ने राज्य के तापमान में भी गिरावट लाई है। प्रदेश के अधिकतम तापमान में गुरुवार को हुई बारिश के बाद तीन डिग्री की गिरावट दर्ज की गई है। आज शुक्रवार को कई जगहों पर दोपहर बाद जो है बारिश हुई है और शाम तक जिन जगहों पर ज़्यादा बारिश की संभावना है उनमें रांची, खूंटी, रामगढ़, बोकारो, दुमका, धनबाद, गिरिडीह सहित कई अन्य इलाके भी शामिल हैं। हालांकि इनमें से कई जिलों में दोपहर बाद से छिटपुट बारिश शुरू हुई है। इधर राज्य में 20 मार्च तक राज्य में येलो अलर्ट जारी किया गया है। गौरतलब है कि ओलावृष्टि की वजह से फसलों को भी नुकसान होने का खतरा भी बना हुआ है। मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने पहले ही अलर्ट जारी करते हुए कहा था कि अगर फसल तैयार है तो उसे काट ले, नहीं तो नुकसान हो सकता है। गुमला में धान कूटने वाले मशीन की चपेट में आने से महिला का सर धड़ से अलग। गुमला के घाघरा थाना क्षेत्र अंतर्गत एक महिला धान कूटने वाले मशीन की चपेट में आ गई, जिससे महिला का सर धड़ से अलग हो गया है। बताया जा रहा है कि महिला टोटाम्बी केंद्र टोली गांव की रहने वाली है। वह गांव के ही धान कूटने वाले मशीन को बुलाकर घर के बाहर धान कुटवा रही थी। इसी दौरान नेहरी का दुपट्टा मशीन के चक्की में फंस गया और नेहरी का सर धड़ से अलग हो गया। झारखंड को केंद्र सरकार की सौगात, पंद्रह करोड़ की योजना मंजूर, छह आरओबी परियोजनाओं की भी स्वीकृति। केंद्र सरकार ने झारखंड को पंद्रह करोड़ की योजना एक सप्ताह के अंदर दी है। वहीं और 1500 करोड़ की योजना जल्द मिलने की उम्मीद है। इसमें पथ निर्माण विभाग तेजी से काम कर रहा है। विभाग ने आनन फानन में कुछ दिन पहले यहां के लिए छह आरओबी की योजना केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय को भेजी थी। चूंकि अन्य राज्यों को स्कीम नहीं मिली, ऐसे में झारखंड के प्रस्ताव पर विचार कर यहां के लिए छह आरओबी को सेतु बंधन योजना के तहत स्वीकृति दे दी गई है। विशेष परिस्थिति में 424 करोड़ की अतिरिक्त योजना लेने में सफलता मिली है। इसमें से भारत सरकार 341 करोड़ देगी। इसके अलावा गुरुवार को ही धर्मपुर मोड़ से पाकुड़ के बीच फोर लेन सड़क बनाने के लिए 255 करोड़ की योजना को स्वीकृति देने पर सहमति बनी। इसके पूर्व जामताड़ा में एनएच 419 पर 350 करोड़ और चाईबासा बाईपास रोड को 550 करोड़ से फोर लेन करने की स्वीकृति दी गई है। पथ निर्माण सचिव सुनील कुमार के साथ हुई ऑनलाइन बैठक में इस योजनाओं की सहमति बनी।
जमीन विवाद को लेकर फायरिंग, दो युवकों को लगी गोली। राजधानी रांची में एक बार फिर गोलीबारी हुई है। शुक्रवार को जमीन विवाद को लेकर नामकुम थाना क्षेत्र में ताबड़तोड़ गोलियां चलाई गई। जमीन पर कब्जा करने को लेकर एक गुट ने अंधाधुंध फायरिंग की है। पूरे मामले को लेकर पुलिस तफ्तीश में जुट गई है। बता दें कि गोलीकांड में जख्मी लोगों को इलाज के लिए रिम्स अस्पताल में भर्ती कराया गया है। राजधानी के नामकुम स्थित सुरेश्वर शिव मंदिर के पास जमीन विवाद को लेकर ताबड़तोड़ फायरिंग की गई है। इस फायरिंग में दो मौके पर मौजूद दो युवकों को गोली लगी है। घायलों में आशीष सिंह और राहुल राम शामिल हैं। दोनों को इलाज के लिए रांची के रिम्स अस्पताल में भर्ती कराया गया है। दिन दहाड़े हुई गोलीबारी की घटना को लेकर स्थानीय लोगों ने जमकर हंगामा भी किया। मौके पर हेडक्वार्टर एएसपी मेमुल राज पुरोहित और नामकुम थाना प्रभारी काम कर रहे हैं। जानकारी के अनुसार सुरेश्वर शिव मंदिर के पास एक बेशकीमती जमीन है। उस जमीन पर कुछ माफिया कब्जा करना चाह रहे हैं, जबकि हर बार स्थानीय लोगों के विरोध की वजह से उनके मंसूबों पर पानी फिरता जा रहा था। शुक्रवार को अचानक दो लोगों से ज्यादा की संख्या में हथियारबंद लोग जमीन पर पहुंचे और कब्जा करने की कोशिश करने लगे। जैसे ही जमीन मालिक को मामले की जानकारी मिली, वो स्थानीय लोगों के साथ हथियारबंद लोगों के विरोध में सामने आ गए। इसके बाद दोनों पक्षों के बीच जमकर तू-तू मैं मैं हुई। इसके बाद मारपीट शुरू हो गई। मारपीट के बीच कुछ लोगों के द्वारा भीड़ की तरफ फायरिंग कर दी गई। इस फायरिंग में दो युवकों को गोली लगी है। फायरिंग की घटना होते ही लोग इधर उधर जान बचाने के लिए भागने लगे। वहीं गोली चलाने वाले भी भीड़ का फायदा उठाकर मौके से फरार हो गए। नियोजन नीति पर सीएम सदन में रखेंगे बात। कैबिनेट से पारित 2016 से पूर्व की नियोजन नीति के मामले में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन अपनी बात रखेंगे। वह सरकार का पक्ष सदन को बताएंगे। होली अवकाश के बाद सदन में पिछले तीन दिनों से इसको लेकर गतिरोध बना हुआ था। विपक्षी भाजपा और आजसू के विधायक इस मुद्दे पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से सदन में वक्तव्य देने की मांग कर रहे थे। विपक्षी भाजपा और आजसू के विधायक इस मुद्दे पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से सदन में वक्तव्य देने की मांग पर अड़े थे। रांची गोड्डा ट्रेन के समय सारणी में परिवर्तन। रांची रेल मंडल से चलने वाली रांची गोड्डा ट्रेन के समय सारणी में परिवर्तन किया गया है। ट्रेन संख्या अठारह साठ तीन रांची गोड्डा त्रिसाप्ताहिक एक्सप्रेस ट्रेन 20 मार्च से रांची स्टेशन से दोपहर तीन बजे के स्थान पर तीन बज के पंद्रह मिनट पर प्रस्थान करेगी। वही ट्रेन संख्या अठारह अठारह पाँच टाटानगर गोड्डा साप्ताहिक एक्सप्रेस ट्रेन 21 मार्च से टाटानगर स्टेशन से दोपहर दो बजे के स्थान पर दोपहर दो बज के पच्चीस मिनट पर प्रस्थान करेगी तथा मोरी आगमन शाम चार बज के पंद्रह मिनट के स्थान पर चार बज के बीस मिनट तथा मोरी प्रस्थान शाम चार बज के बीस मिनट के स्थान पर शाम चार बज के पच्चीस मिनट पर होगा। अन्य स्टेशन अन्य स्टेशनों पर ट्रेनों की समय सारणी पूर्ववत रहेगी। तेईस मार्च को गडकरी का झारखंड दौरा, पाँच हजार करोड़ की सड़क परियोजनाओं की मिलेगी सौगात। केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी झारखंड को पाँच हजार करोड़ की सड़क परियोजनाओं की सौगात देंगे। केंद्रीय मंत्री तेईस मार्च को झारखंड आ रहे हैं। मिली जानकारी के मुताबिक नितिन गडकरी उस दिन रांची जमशेदपुर के बीच चौवालीस करोड़ रुपए की लागत से बनने वाली सड़क के अलावा कई अन्य सड़क परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास करेंगे। राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के झारखंड कार्यालय की ओर से परियोजनाओं की सूची तैयार की गई है। झारखंड एनएच विंग ने अलग से भी सड़क परियोजनाओं की सूची जारी की है, जिसका उद्घाटन और शिलान्यास केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी करेंगे। मिली जानकारी के मुताबिक केंद्रीय मंत्री रांची बोकारो के बीच बाईस करोड़ रुपए की लागत से बनने वाली 60 किलोमीटर लंबे एक्सप्रेस वे परियोजना का शिलान्यास करेंगे। राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या 33 पर जमशेदपुर महुलिया सेक्शन की उद्घाटन भी केंद्रीय मंत्री करेंगे। गौरतलब है कि झारखंड में केंद्रीय मंत्री के दौरे की तैयारी शुरू हो गई है। कई सांसदों और विधायकों को कार्यक्रम में आमंत्रित किया जाएगा। चाईबासा एसपी को सरायकेला एसपी का प्रभार। चाईबासा एसपी आशुतोष शेखर को सरायकेला एसपी का प्रभार दिया गया है। Seraikela SP Anand Prakash IPS induction training course के लिए नेशनल पुलिस अकादमी हैदराबाद गए हैं। उनके वापस आने तक श्री शेखर सरायकेला एसपी के प्रभार में रहेंगे। गृह विभाग से इस संबंध में अधिसूचना जारी की गई है। इससे पूर्व जमशेदपुर रेल एसपी ऋषभ झा को सरायकेला एसपी के प्रभार दिया गया था, लेकिन उनसे प्रभार लेकर चाईबासा एसपी को यह प्रभार दिया गया है। इसके कारणों का खुलासा नहीं किया गया है। गिरिडीह में अवैध बालू तस्करी के खिलाफ जिला टास्क फोर्स की टीम ने मारा छापा, तीन ट्रैक्टर जब्त। उसरी नदी से बड़े पैमाने पर हो रही बालू तस्करी के खिलाफ जिला टास्क फोर्स की टीम ने आज सुबह छापेमारी की। छापेमारी का नेतृत्व एसडीएम वैशालदीप खालगो कर रहे थे। अहल सुबह टास्क फोर्स की टीम मुफसिल थाना इलाके के झरिया गादी पहुंची, जहां उसरी नदी में अवैध रूप से बालू का उठाव करते हुए तीन ट्रैक्टर को जब्त किया। पश्चिमी सिंहभूम के सोनुआ बाजार में लगी भीषण आग, तीन दुकानें जलकर खाक। पश्चिमी सिंहभूम के सोनुआ बाजार में स्थित तीन दुकान में आग लग गई। इस दौरान दो चप्पल व एक मोटर पार्ट्स दुकान समेत तीन दुकान जलकर खाक हो गया। गुरुवार की देर रात करीब 12 बजे की घटना है। घटना की सूचना मिलने पर तुरंत थाना प्रभारी सोहन लाल बाजार पहुंचे। अग्निशमन की मदद से करीब दो घंटे बाद आग बुझी। देवघर जिले के पांच थानेदार हटाए गए। खागा के थानेदार बने सारवां प्रभारी। चौदह एसआई की हुई ट्रांसफर पोस्टिंग। देवघर के एसपी सुभाष चंद्र जाट ने विधि व्यवस्था को लेकर रिखिया सहित देवघर महिला थाना, मार्गो मुंडा थाना, कारो थाना व सारवां थाना के थानेदारों को हटाते हुए उन्हें नगर मोहनपुर व रिखिया थाने में एएसआई के तौर पर पदस्थापित किया है। एकमात्र खागा थानेदार प्रदीप लकड़ा का बेहतर परफॉर्मेंस रहने के कारण उनका तबादला सारवां थाना प्रभारी के तौर पर किया गया है। वहीं बाकी थानों में नए थानेदारों की पोस्टिंग की गई है। जानकारी के मुताबिक साइबर थाना की जेएसआई संगीता रजवार को देवघर महिला थाना का प्रभारी बनाया गया है। वहीं यातायात थाना प्रभारी अजय कुमार यादव को खागा का नया थाना प्रभारी, मोहनपुर थाना के जेएसआई पांडु समत को मार्गो मुंडा का नया थाना प्रभारी, नगर थाना के जेएसआई संगीत कुमार को रिखिया थाना प्रभारी व बाबा मंदिर थाने के प्रभारी थानेदार यशवंत कुमार सिंह को कारो का नया थाना प्रभारी बनाया गया है।